एक महीने से उपर हो चुका है जब से वजीरेक्स के फंड्स हैक हुए है 230 मिलियन डालर हैक हुए है वजीरेक्स से फ्रेंसिक रिपोर्ड के मताबिक जिन से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जिन्नोंने यतना बड़ा हैक है उन्होंने भी डिनाई कर दिये वो अपने सर पे ब्लेम नहीं लेने वाले लेकिन इसी के साथ साथ जो सबसे बड़ा इंपेक्ट पढ़ रहा है वो यह है कि हम सभी के जो क्रिप्टो बैलेंस है INR के बैलेंस यानि कि रूपीस के बैलेंस जो हमारे पढ़े थे वजीरेक्स एक्षेंज के उपर वो भी वापिस नहीं मिल रहे है यानि कि विड्रॉल अभी तक बंद है जो कि एक महीने से उपर हो चुका है वजीरेक्स ने फाइनली एक नया अब्रेट दी है जो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ और थोड़ा और डीटेल में बात करेंगे जो कि लिमिनल कमपनी है जिन्होंने डिनाई किया है कि उन्होंने हैक नहीं किया करंटली आपके बैरांस वापिस आपको दिख रहे है या नहीं दिख रहे है वजीरेक्स इंडिया का एक ऐसा एकलौता एक्सेंज था जिसकी सबसे ज़्यादा है थी जिसकी उपर सबसे ज़्यादा ट्रस्ट था आज वजीरेक्स उन उन एक्सेंज में से एक है जो की डाइसों में से बिलकुल लास्ट वड़ी एक्सेंज बन चुका है जिसकी rating 0.1 से नीचे जा चुकी है जिसकी उपर trading volume बिल्कुल 0 dollar चल रहा है liquidity खत्म है लगबग सब कुछ suddenly खत्म हो गया लेकिन यहाँ पे मुझे उमीद जो है वो यही लग रही है कि वजीरेक्स फिर से वापिस आएगा बिल्कुल उसी तरीके से वापिस इंडिया में चलेगा ही चलेगा major जो पहले decline चल रहा था वजीरेक्स के उपर वो यही था कि TDS की वज़े से कोई भी इसके उपर trade नहीं करना चारा था लेकिन देखते देखते यहाँ पे शायद company ने इतना ध्यानी दिया यानि कि security के उपर इतना ध्यान ना देने के वज़े से हो सकता है कि यहाँ पर इतना बड़ा hack हुआ और possibility यह भी बन सकते है कि Binance ने या फिर Binance की टीम के द्वारा यह hack करवाया हूँ क्योंकि उनकी VzirX के साथ हमेशा दुश्मनी रही है यही कारणा है कि WRX की value बहुत लंबे स्वामे से बड़ नहीं पाई तो VzirX exchange की जो latest update आई थी वो यह थी कि 230 million का जो hack हुए इसमें इनके जो main systems हैं वो unharmed रहे हैं यानि कि उनके उपर कभी खास impact नहीं पड़ है और जो main blame लगाया गया वो liminal company के उपर लगाया गया कि उन्होंने यह hack किया या करवाया है और यह actual में जो investigation करीए है यह mandate solutions के द्वारा करीए जो कि Google की खुद की सबस्ट्री है तो यहाँ पे जो total loss हुआ था वो 45% holding assets का हुआ था है कि जितने भी assets से उनमें से लगबग 45% total hack हो गए या फिर total loss में चलेगे तो multi-sig wallets के उपर attack किया गया था यहाँ पर multiple private keys की authorization चाहिए होती transactions करने के लिए और इनमें से जो 5 थी वो वजीरेक्स के पास थी और एक liminal के पास था investigation से यह पता चला है कि वो जीरेक्स के तीन members के द्वारा ही यहाँ पर approval होना चाहिए यह की multi-sig wallet है इसी के साथ authorization जो थी वो liminal के पास भी थी यान कि total यहाँ पर चार ऐसी authorization होती है तब ही उसके बाद ही एक transaction हो पाती है तो यहाँ पर पता यह चला है कि जो laptop थे वहाँ पर तो compromise नहीं होगा है लेकिन liminal के द्वारा यहाँ पर ऐसी possibility होग सकती है लेकिन liminal ने भी यह deny कभी है अभी तक भी वजीरेक्स exchange पूरा confident ही कि वो investigation के साथ साथ क्या है कि पूरे assets को वापिस उसी तरीके से as it is रख देगा और आपको पहले ही बताया था कि यहाँ पे बाउंटी प्रोग्रम भी चल रहा है जिसमें यह लगबख 10,000 डॉलर का reward देने वाले है और यह बात सच है कि वजीरेक्स ने इस बार Binance को भी अप्रोच किया उनसे भी पता गया कि उनकी तरफ से यहाँ पे control था revenues की उपर, WRX token की उपर जो की लगबख 80,000,000 डॉलर के थे क्या उनकी तरफ से ऐसी कोई problem तो नहीं क्रेट करेगी और इसी के साथ liminal की बात करें तो उनका कहना सिर्फ यह यह कि उनके पास सिर्फ एक ही की थी छे में से पांच जो थी वो वजीरेक्स exchange के पास ही थी या फिर उनके team members के पास ही थी यहाँ पे एक बहुत ही अजीब सी चीज़ यह बता रहे हैं कि 55-45 की अप्रोच यह चलाने वाले हैं जानी कि अगर आपके पास 100 tokens से तो उनमें से आप 55 tokens को trade कर सकते हैं या फिर उनको access कर सकते हैं और जब तक funds की recovery नहीं हो जाती तब तक यह कि जो आपके 45% funds हैं उनको USDT में convert किया जाएगा तो यह approach उन्होंने प्रपोस्ट करी थी लेकिन customers यह नहीं चाते इसे के साथ साथ जो liminal है उनको as a custody partner अभी हटा दिया गया तो आने वाले समय में पता चलेगा कि final solution क्या निकल करके आता है लेकिन currently अगर हम बात करें तो यहाँ पे और भी जादा detail सामने आईए कि laptop सो कभी compromise हुए ही नहीं थे और most recent update आया वो यही है कि वजीरेक्स अभी जो हमारे प्राने orders है open orders है उनको cancel करने के साथ हमारे आयना और crypto assets उनको block कर रहे है और इसे के साथ respective balances जो है उनको add करने वाला है और यह शायद दिनों ने दो तीन पर यह सेम चीज़ पहले भी update कर दी थी है I hope कि अभी जल्दी कर ही देंगे लेकिन पूरी detail अभी तक भी सामने नहीं आई है कि इनका कितना amount hack हुआ था कौन सा amount या फिर कौन से crypto assets steal किये थे कभी कौन-कौन से जो crypto assets है अभी बाकी बचे है proof of reserves की updates नहीं है coin cover के उपर और INR किस तरीके से hack हो गया या फिर INR को यह withdraw क्यों नहीं करने दे रहे क्योंकि सभी को अभी जानना है यह final action में हुआ क्या है और क्यों हम अपने funds को access नहीं कर पा रहे क्योंकि INR कभी hack हुए ही नहीं थे और hack जो हुए थे वो सिर्फ crypto assets ही हुए थे तो आप अपने update जुरूर रुकताना कि आपका अभी exchange कैसा चल रहा है INR वापिस मिला या नहीं मिला और आपको crypto assets वापिस दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे उमीद आपको ये वीडियो informative लगा हुगा क्योंकि आगे आने वाले साम में अभी उमीद है कि बहुत अच्छा अपडेट्स आने वाले हैं वर्जीरेक्स के अगर वर्जीरेक्स कवर होता है तो इससे शाहिए WRX के ओपर भी हमें अच्छा impact देखने को मिल सकता है आपको ये वीडियो अच्छा लगाऊगा इंफोर्मेटिव लगाऊगा प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए हमारे चैनल वाफट को सब्सक्राइब अरके बेले के दबालीजे ताके आप तक आने वाले वीडियो स्क्रूटिफिकेशन हमेशा पहुंचते रहे ये वीडियो देखने के लिए धान्यवाद